जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 9 जनवरी 2021। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डे टू डे के करंट अफेयर जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हमारे आने वाले एग्ज़ाम एचपी पुलिस और SSC के जितने भी एग्ज़ाम हैं उन सभी के लिए हमारे डेली के करंट अफेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं जो कि रहेगा एक साल के लिए और आपको दिलवाएगा 100% श्योर सक्सेस और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्ज़ामों को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी 100% श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है जो कि रहेगा आपके लिए मिशन 2021। सो जल्दी से जल्दी Vijaypath Defence Education में आप अपना एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं हिमाचल पुलिस का। सो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में भारत और किस देश के बीच निर्दिष्ट कुशल कामगारों की सहभागिता से जुड़े समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर की मंजूरी प्रदान कर दी है? तो किस देश के बीच ये समझौता हुआ है? तो उस देश का नाम है जापान। जापान और भारत के बीच जो है वो कुशल कामगारों से जुड़ा समझौता जो है वो हस्ताक्षर कर दिया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जापान। नेक्स्ट वन है, किस राज्य सरकार ने किसान सूर्योदय योजना लागू की है? तो स्कीमों से रिलेटेड क्वेश्चन आपके H P S S C बार बार पूछता है और ऐसी ही स्कीम आपके एग्जाम में आती है जो ना तो आपने कभी सुनी है ना ही उसके बारे में आप जानते हैं। मतलब बिल्कुल यूनिक क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनता है। तो किसान सूर्योदय योजना जो है वो किसानों से संबंधित है, उनकी आय को बढ़ाने के लिए गुजरात सरकार ने जो है वो किसान सूर्योदय योजना लागू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है? तो उस देश का नाम है कजाकिस्तान। तो मृत्युदंड को समाप्त करने वाला कजाकिस्तान जो है वो वर्तमान में एक नया देश बन चुका है जिसने हाल ही में मृत्युदंड को ख़त्म कर दिया है। मतलब कि अगर वहाँ पे कोई भी गुनाह होता है तो वहाँ पर उसकी जो सज़ा है वो मृत्युदंड नहीं दी जाएगी। नेक्स्ट वन है, केंद्र सरकार ने देश के कुछ राज्यों में बर्ड फ्लू के मद्देनज़र राज्य सरकार द्वारा किए गए उपायों की निगरानी के लिए किस शहर में नियंत्रण कक्ष स्थापित किया गया है? मैंने आपको बताया था कि हिमाचल में जो है वो सतारह सौ के आसपास जो है वो पक्षी मृत पाए गए हैं, जहां से उनकी संभावना थी कि बर्ड फ्लू जो है वो काफ़ी हद तक फैल रहा है। उसके बाद केरल सरकार ने भी वहां पे सख्ती से उसके निर्देश पा-, निर्देशों को पालन करने के निर्देश दिए थे। तो अभी हाल ही में नई दिल्ली में जो है वो राज्यों के द्वारा जो उपाय किए जा रहे हैं उनका नियंत्रण कक्ष स्थापित किया गया है। नेक्स्ट वन है, किसने वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर के 306 किलोमीटर लंबे रेवाड़ी मंदार खंड का उद्घाटन किया है? तो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 306 किलोमीटर लंबे रेवाड़ी मंदार खंड का उद्घाटन किया गया है। तो आपको बताना है कि ये कौन से राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत और किस देश ने मध्यम रेंज की सतह से हवा में मार करने वाली missile M R S A M रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया है? तो भारत और इजराइल के बीच जो है ये मिसाइल का प्रशिक्षण हुआ है, जिसको सफलतापूर्वक जो है वो पूरा कर लिया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत और इजराइल। नेक्स्ट वन है, किसे दूसरी बार अमेरिकी संसद प्रतिनिधि सभा का स्पीकर नियुक्त किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सबके लिए और करंट अफेयर का। तो नैन्सी पेलोसी को जो है वो अमेरिकी संसद प्रतिनिधि सभा का दोबारा से जो है वो उनको स्पीकर बनाया गया है। नेक्स्ट वन है, आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बनाए रूप कुमार गोस्वामी। आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो इसकी जो राजधानी है वो है हमारी तेलंगाना। और अगर मैं बात करूं हिमाचल के, हिमाचल के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो उनका नाम है हाँ के एल नारायण स्वामी, तो उनका नाम है। आपको बताना है कि हिमाचल के वर्तमान के गवर्नर कौन हैं। नेक्स्ट वन है, हाल ही में किस देश ने वर्ष 2015 के परमाणु समझौते का उल्लंघन करते हुए एक भूमिगत इकाई में 20% तक यूरेनियम का संवर्धन शुरू किया है? तो ऐसा कौन सा देश है जिसने भूमिगत इकाई में 20% तक यूरेनियम का संवर्धन स्टार्ट किया है? तो उस देश का नाम है ईरान, जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जो है वो यूरेनियम पाया जाता है। नेक्स्ट वन है, हाल ही में किसने भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक मानवाधिकार का पदभार संभाला है? तो उनका नाम क्या है? भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल में जो प्रथम मानवाधिकार महानिदेशक आए हैं उनका नाम है major general Gautam Chauhan. Most important question है और आपको बताना है कि जो भारतीय सेना के सीडीएस हैं उनका नाम क्या है। मतलब कि जो तीनों सेनाओं के वैसे तो मुखिया राष्ट्रपति होते हैं, लेकिन राष्ट्रपति से नीचे की पोस्ट की बात करें जो तीनों सेना के मुखिया होते हैं उसको बोला जाता है सीडीएस। आपको बताना है कि वर्तमान में सीडीएस कौन है। आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, Telegram, WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, इन सब का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ से आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, इसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर, साथ में स्टडी नोट्स और जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।